नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GENESIS आईएएस में। पीसीएस 2018 के अभ्यर्थियों के लिए एक ये बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है कि पीसीएस 2018 में सीटें बढ़ सकती हैं। देखिए, ये आयोग के चेयरमैन महोदय हाथरस यूपी के किसी कॉलेज में किसी प्रोग्राम में गए हुए थे, तो उन्होंने वहाँ पे प्रेस वार्ता में ये बात बताई कि पीसीएस 2018 में अभी पद बढ़ेंगे। तो दोस्तों, साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि सारी परीक्षाएँ नियमित समय पर होगी और युवाओं को नौकरी दी जाएगी। तो सबसे बड़ी बात यह है कि पीसीएस 2018 में जो पद बढ़ेंगे तो कितने हो सकते हैं, इस पे हम चर्चा कर, करते हैं। तो पीसीएस 2018 में पद कुछ पहले से ही बढ़ चुके हैं। 831 का विज्ञापन था और वो लगभग 1000 के आसपास पहले से पहुंच चुका है और चेयरमैन कह रहे हैं कि और बढ़ सकता है, तो ये पद और बढ़ सकते हैं। तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि पीसीएस प्रारंभिक की जो कट ऑफ होगी, जितने पद ज़्यादा होंगे उसी के एवरेज में एटीन्थ टाइम्स लिए जाते हैं यहाँ पे पीसीएस UPPCS में, तो उस के अकॉर्डिंग कट ऑफ बढ़ती चली जाएगी, डाउन होगी कट ऑफ। तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को, ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों को मेंस एग्ज़ाम में बैठने की सुविधा मिलेगी। तो ये हमारे लिए एक बड़ी बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है कि कट ऑफ डाउन जाएगी, सीट्स जब बढ़ेंगी तब। उसके साथ ही चेयरमैन महोदय ने ये भी कहा कि सारे एग्ज़ाम समय पे कराए जाएंगे। तो देखिए, पीसीएस 2018 एक बहुत बड़ी परीक्षा होने वाली है। ऑलरेडी 120 डिप्टी कलेक्टर और 100 डिप्टी एसपी के इस एग्ज़ाम में पोस्ट हैं और पहले से ही लगभग 1000 के सीट्स हो चुकी हैं। तो इसलिए इन सब न्यूज़ को देखते हुए हमको ये ध्यान देना चाहिए कि अब हम अपनी तैयारी में और गंभीरता लाएं और जो भी अभ्यर्थी कट ऑफ के आसपास हैं वो निश्चिंत हो जाएं कि उनका होना लगभग तय है दोस्तों। तो ये पीसीएस 2018 में पद बढ़ने की ये जो सूचना थी ये हमने आप तक पहुंचाई। इसके साथ साथ ये भी बताया कि कैसे क्या होगा, कितना कि, कितने टाइम पे एग्ज़ाम होंगे, किस तरह से होंगे, तो ये सारी बातें इसमें चेयरमैन महोदय ने क्लियर कर दिया है। तो अब देखिए, आंसर की भी बहुत ही जल्दी आने वाला है। UPPCS 2018 का जनवरी में आ जाएगा और फरवरी लास्ट तक इसका रिजल्ट भी आ जाएगा। तो इस तरह से देखिए तो ये एक बड़ी बिग ब्रेकिंग न्यूज़ रही दोस्तों। नमस्कार।